जय माता की। Welcome your channel magical Moms Diary. और आज का टॉपिक है कि जो नवजात शिशु हैं उनके काले ओठ को लाल कैसे करें और बिल्कुल नेचुरल तरीके से करना है, बाहर की चीज़ों को यूज़ नहीं करना है, जिससे कि। और ये मैं जो बताने जा रही हूँ वो दादी और नानी के ज़माने का नुस्खा है, जो कि मेरी मम्मी ने मेरे बेटे के साथ उपयोग किया था। क्योंकि जब मेरा बेटा हुआ था तो उसके होंठ काले थे और जो कि बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे थे, क्योंकि सभी मॉम लोग चाहते हैं कि उनके बेटे जो या बेटी हो उनके ओठ लाल हों, अच्छे लगते हैं देखने में। तो वीडियो को पूरा देखें, इसके बिल्कुल ना करें, क्योंकि आपको पूरी जानकारी तभी मिलेगी जब वीडियो को आप पूरा देखेंगे। और एक बात कि अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और जो नए वीडियो के अगर देखना चाहते हैं तो आपको मेरे जो बेल है उसको ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन में आ जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपके घर में newborn baby आया तो सबसे मेन पॉइंट ये है कि मॉम को ध्यान रखना है। अगर आप अपने बेबी को फीड कराती हैं तो फीड कराने के पहले आप अपने जो जहाँ जहाँ से फीड कराती हैं उस जो फ्रंट के एरिया है उसको अच्छे से साफ़ कर लें और गीले कपड़े से साफ़ करें, जिससे कि जो उसका कालापन है, क्योंकि जब मॉम मदर बनती हैं और जब डिलीवर्ड होता है तो वहाँ पे जो फीड की जगह है जो निप्पल में वो कालापन होता है, जिसकी वजह से वो बेबी के जो लिप्स में भी निकलता है तो वो काला हो जाता है। तो आपको क्या करना है, जब भी फीड कराएं अपने बेबी के गीले कपड़े से ओंठ पोंछ दें। दूसरी बात, अगर आप का बेबी बहुत ज़्यादा ओंठ काले हैं तो जो मैंने अभी बताया वो तो प्रोसेस करना ही है। उसके बाद में पान पत्ती मिलती है, पान की पत्ती जो पुराने ज़माने से चली आ रही है, दादी नानी के ज़माने का नुस्खा है, तो पान पत्ती आता है, वो पाउडर में आता है, पंसारी के यहाँ मिल जाता है पान पत्ती, आप वो ले सकते हैं। बहुत ही येलो कलर का होता है, पर जब आप उसको हल्का सा उसके ओठ में लगाएंगे तो वो रेड ओठ कर देता है। अगर आप ये यूज़ करेंगे तो बेबी के जो लिप्स हैं वो हल्के से रेड होने लगेंगे, उतने काले नहीं रहेंगे। मैंने अपने बेटे में खुद लगाया है। और अगर इन सब चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आपका बेबी या गर्ल है या बॉय है उनके लिप्स ना रेड हो जाएंगे। सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात वही है जो मैंने पहले बताई कि आपको फीड कराने के पहले अपने निप्पल को अच्छे से पोंछना है और फिर बाद में बेबी के लिप्स को गीले कपड़े से ज़रूर पोंछना है, जिससे कि आपके बेबी बॉय या गर्ल है उसके लिप्स में काले जो फीड का जो निपल का जो कालापन है वो उसके उसमें लिप्स में ना आए।